आज की हमारी वीडियो का टॉपिक है pahadi Parrot Breeding Tips. आज आपको इनकी ब्रीडिंग से रिलेटेड पूरी जानकारी मिलेगी कि ये कब ब्रीड करना स्टार्ट करते हैं और हमें इनकी कब से ब्रीडिंग की तैयारी करना स्टार्ट कर देना चाहिए और इनके बेबी पैरट हमें किस महीने में ख़रीदने जाना चाहिए। पॉइंट नंबर वन, अगर बात करी जाए पहाड़ी पैरट की ब्रीडिंग एज के बारे में तो ये जब तीन साल से ऊपर की एज के हो जाते हैं, मेल पैरट के जब कंठी पूरी गाढ़ी बन जाती है और फीमेल पैरट की आँख का कलर एकदम वाइट हो जाता है, उसके बाद ही ये एडल्ट माने जाते हैं, तब ये फर्स्ट ब्रीड करते हैं अपनी तीन साल के बाद। और उसके बाद भी अगर आप घर में रख रखे हैं हैंड टेम पैरट है आपके, तो फर्स्ट टाइम पे आपके अंडे अनफर्टाइल हो सकते हैं, उसमें बच्चे नहीं बनेंगे। पॉइंट नंबर टू, बात करी जाए पहाड़ी पैरट के ब्रीडिंग सीजन के बारे में कि ये कब से स्टार्ट होता है। ये इनका ब्रीडिंग सीजन अक्टूबर से लेके मार्च तक इनका ब्रीडिंग सीजन होता है, तब तक आप इनकी ब्रीड ले सकते हैं। अगर आप ब्रीडर हैं तो आपको अक्टूबर में ब्रीड लेनी चाहिए। अक्टूबर में अगर आप ब्रीड लेते हैं तो ये दो बार ब्रीड करते हैं, और अगर आप इनका थोड़ा लेट ब्रीडिंग बॉक्स लगाएंगे तो ये मार्च तक ब्रीड करेंगे। पॉइंट नंबर थ्री, बात करी जाए इनके केज का साइज कितना बड़ा होना चाहिए। इनके ब्रीडिंग केज का साइज इतना होना चाहिए कि इनके पिंजरों में इनके शरीर का कोई हिस्सा ना टकराए। जैसे कि किसी का पिंजरा छोटा होता है, उसका पिंजरे में पूंछ टकराती रहती है, पूंछ मुड़ी रहती है पैरट की, तो उस केज में इनकी ब्रीड नहीं हो सकती। इनके केज का साइज कम से कम इतना होना चाहिए कि इनके पूंछ ना टकराए, ना ही शरीर का कोई हिस्सा, एकदम खुल के रहे पैरट। इतना बड़ा अगर केज होगा तो आपके पास ब्रीड आसानी से हो सकती है। पॉइंट नंबर फोर, अगर आपको अलेक्जेंड्रा बेबी पैरट चाहिए तो बेबी पैरट का सीज़न कब होता है? बेबी पैरट का सीज़न अप्रैल या मई में होता है। उस टाइम पे आपको बहुत सारे बेबी पैरट मिल जाएंगे शॉप पे, तो आप एक बढ़िया अलेक्जेंड्रा पैरट ला सकते हैं। एक सब्सक्राइबर का मेरे पास कमेंट आया था कि मेरे पैरट हैं छः साल से, लेकिन वो ब्रीड नहीं कर रहे हैं, तो उसमें क्या करूं? तो भाई उसमें गलती आपकी भी हो सकती है, या तो आप अपने पैरट को बार-बार हाथ में लेते होंगे, इस कारण भी वो ब्रीड नहीं करते होंगे, या फिर आपके केज का साइज़ बहुत छोटा होगा, या फिर आपके केज के वहाँ पे बिल्ली या कुत्ते उसे डराते होंगे आपके पैरट को, इस कारण वो डर के ब्रीड नहीं कर रहे हैं। तो आपको वो चीज़ नोटिस करनी है कि किस कारण से आपके पैरट ब्रीड नहीं कर रहे हैं, तो वो आपको ठीक करना है, तो आपके पैरट भी जल्द ही ब्रीड कर देंगे। अगर आपको वीडियो पसंद आई तो वीडियो को लाइक करें और चैनल को सब्सक्राइब करे बिना ना जाएं। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।